नी प्लस बंध मतलब बांधने की क्रिया है। तो इसमें क्या होता है, एक व्यापक विचार को सारवान बनाकर उसको क्रमबद्धता में जो है बांधा जाता है। वर्णनात्मक निबंध में प्राकृतिक दृश्य अथवा मानव जीवन संबंधी किसी भी घटना का वर्णन हो सकता है। देखिए वर्णनात्मक मतलब वहां पर एक्सप्लेनेशन ज्यादा रहता है। साहित्यिक विधा के जो रूप है या फिर Hindi में निबंध का जो जन्म है वो कहाँ से हुआ करके यहाँ पर हम ये कह सकते हैं, जो अभी जो निबंध का रूप है तो वो भारतेंदु युग से हुआ है करके। नमस्कार, मैं हूँ Harshita, Hindi lecturer, Vidhyaashram college Mysore. आज हम MYSORE UNIVERSITY के फर्स्ट Semester B.CA के Hindi पाठ्यक्रम से पहला यूनिट जो है Hindi निबंध का विकास यात्रा या फिर उसकी जो स्वरूप जो है उसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। देखिए आप लोगों को इस बार Hindi निबंध जो है उसके बारे में यहाँ पर रखा गया है। तो ऐसे में क्या है, यूनिट दो और तीन के अंतर्गत जो भी बारह यहाँ पर निबंध है आगे एक एक करते देखते जाएंगे। तो उससे पहले Hindi निबंध मतलब क्या है या फिर उसके स्वरूप क्या है या फिर उसकी जो विकास यात्रा है वह कैसे रही उसके बारे में जानकारी प्राप्त करना बहुत ही जरूरी है। तो चलिए आज की कक्षा में उसी को अभी हम देखेंगे। अपने मूल अर्थ में निबंध बांधने की क्रिया के लिए प्रयुक्त होता है। नी प्लस बंध, जैसे इसमें व्यापक विचार को सारवान बनाकर क्रमबद्धता में बांधा जाता है। देखिए Hindi निबंध के बारे में यहाँ पर कहना है तो पहले निबंध का अर्थ क्या है पर उसकी जो शाब्दिक अर्थ है वह क्या है जानना बहुत ही जरूरी है, है ना। तो ऐसे में क्या है, अपने मूल अर्थ में निबंध मतलब भी क्या है यहाँ पर बांधने की एक क्रिया है, है ना। नी प्लस बंध देखिए यहाँ पर नी प्लस बंध मतलब बांधने की क्रिया है। तो इसमें क्या होता है, एक व्यापक विचार को सारवान बनाकर उसको क्रमबद्धता में जो है बांधा जाता है, मतलब ऑर्डर वाइज। एक कोई भी एक टॉपिक रहता है, है ना, एक विचार को अगर लेंगे तो उसे सारवान बनाकर उसको अर्थपूर्ण कह के क्रमबद्धता में जो है यहाँ पर बांधते हुए जाना ही यहाँ पर निबंध है। वर्तमान में जो निबंध का रूप स्थित हुआ है उसे आधुनिक युग की देन मानना चाहिए, जिसका संबंध अंग्रेजी के एस्से से भी है। देखिए अभी वर्तमान में मतलब यहाँ पर हमने मूल अर्थ क्या है निबंध का इसको अभी हमने देखा। तो यहाँ पर अभी वर्तमान युग में जो एक स्थित है मतलब अभी निबंध क्या है तो उसे जो है यहाँ पर वो किससे है, अंग्रेजी के एस्से से जो है उसका अर्थ यहाँ पर हम ग्रहण कर सकते हैं। तो ऐसे में यह शब्द लैटिन के एक्सीजियर और फ्रेंच के एस्साई से होते हुए आया है। तो ये जो अंग्रेजी में एस्से करके जो हम कहते हैं तो उसे क्या है यहाँ पर एक तो लैटिन भाषा जो है उसके एक्सीजियर नामक शब्द से जो है लिया गया है और एक जो है यहाँ पर फ्रेंच के एस्साई से होते हुए जो है यहाँ पर क्या है अंग्रेजी में एस्से करके प्रयोग में आया है। तो अंग्रेजी में इस शब्द का अर्थ है प्रयत्न, प्रयोग या परीक्षण। देखिए अंग्रेजी में निबंध करके क्या है पर जो अर्थ है वह निकलता है एस्से के लिए, जो हम शब्द यहाँ पर प्रयोग करते हैं निबंध के लिए एस्से करके, तो उसका अर्थ यहाँ पर प्रयत्न है, मतलब कोशिश करना या फिर कोई प्रयोग, नया प्रयोग जो है पर करना या फिर परीक्षण करना। मतलब कोई भी एक विषय, कोई भी टॉपिक जो है हम लेते हैं तो उसका परीक्षण करना या फिर उसके बारे में नए नए प्रयोग करना ही यहाँ पर करते हुए उसे लिखना ही जो है एस्से राइटिंग है। मतलब अगर हम ऐसे ही कहना है तो क्या है यहाँ पर संपूर्ण रूप में एक विषय का यहाँ पर परीक्षण जो है यहाँ पर करते हैं या फिर उसे सारवान बनाकर क्या है उसे एक क्रमबद्धता में जो है बांधा जाता है। तो यही निबंध है। तो मतलब मूल रूप में बांधने की क्रिया है। तो आगे देखिए यहाँ पर प्रमुखतः निबंध के तीन वर्ग हैं। तो निबंध मतलब क्या है ये तो अभी हमने जान लिया। तो यहाँ पर निबंध के वर्ग जो है, यहाँ पर भेद जो है क्या है करके अभी देख सकते हैं। एक तो कथात्मक मतलब आख्यानात्मक, वर्णनात्मक और चिंतनात्मक करके। तो यहाँ पर देखिए कथात्मक निबंध मतलब क्या है। कथात्मक निबंध में किसी कथा कहानी का काल्पनिक चित्रण, पौराणिक आख्यान, ऐतिहासिक, प्रतीकात्मक आदि अनेक प्रकार की कथाओं का वर्णन जो है इसमें किया जाता है। मतलब कोई भी कहानी हो, चाहे वह ऐतिहासिक हो या फिर क्या है पौराणिक हो, तो उसकी जो है, या फिर चाहे तो काल्पनिक जो भी है यहाँ पर कहानी हो, उसका जो है यहाँ पर आख्यान जो है किया जाता है। तो यही जो है यहाँ पर कथात्मक निबंध है। मतलब क्या है यहाँ पर कथा पर आधारित क्या है पर निबंध जो है कथात्मक निबंध है। तो यहाँ पर देखिए आगे वर्णनात्मक निबंध। तो इसमें वर्णनात्मक निबंध में प्राकृतिक दृश्य अथवा मानव जीवन संबंधी किसी भी घटना का वर्णन हो सकता है। देखिए वर्णनात्मक मतलब वहां पर एक्सप्लेनेशन ज्यादा रहता है। तो इसमें यहाँ पर देखिए वर्णन जो है वहां पर होता है। तो इसमें प्राकृतिक कोई दृश्य अथवा मानव जीवन संबंधित कोई घटना हो सकती है, चाहे वह कोई घटना प्रदान हो सकता है मानव जीवन से संबंधित या फिर प्रकृति से संबंधित भी हो सकता है। तो उसका वर्णन करते हुए एग्जाम्पल क्या है यहाँ पर किसी जगह का भी या फिर हिमालय पर्वत का ही उदाहरण के लिए रख लीजिए। तो हिमालय पर्वत का यहाँ पर उसकी प्राकृतिक सुंदरता का यहाँ पर वर्णन, उसके महत्व के बारे में लिखते हुए सभी क्या है यहाँ पर जो ऐसे लिखते, तो यहाँ पर वह क्या कहलाएगा, वर्णनात्मक निबंध के इसमें आएगा। तो वही नेक्स्ट देखिए यहाँ पर चिंतनात्मक। तो इसमें चिंतनात्मक प्रधान निबंध में देश, समाज और तत्कालीन चिंताएं, भविष्य संबंधी चिंताएं आदि को रखा जाता है। जैसे यहाँ पर नाम में है चिंतनात्मक निबंध, मतलब वहाँ पर चिंता, गहरी चिंता जो है रहती है, चाहे वह देश के संबंध में हो या फिर समाज के संबंध में या फिर तत्कालीन चिंता, मतलब एट प्रेजेंट जो भी यहाँ पर क्या है समस्याएं है या फिर भविष्य संबंधी चिंताएं भी हो सकती हैं। अगर ऐसे ही हालत रही तो भविष्य जो है पर क्या हो सकता है, एग्जाम्पल भारत देश का भविष्य क्या हो सकता है। तो ऐसे ही मतलब सामाजिक रूप में क्या क्या वहां पर समस्याएं हैं, तो ऐसे समाज, देश या फिर क्या है भविष्य के बारे में सभी चिंता करते हुए वहां पर चिंतनात्मक मतलब जो भी निबंध लिखते हैं तो वहां पर चिंता प्रधान है। तो इतना याद रखिए, चिंतनात्मक निबंध मतलब चिंता प्रधान होता है, वही वर्णनात्मक निबंध मतलब वहां पर वर्णन जो है प्रधान होती है, चाहे वह मनुष्य की जिंदगी के बारे में हो सकता है या फिर क्या है प्रकृति के संबंध में हो, मतलब वहां पर वर्णन बहुत ही जरूरी होती है। या फिर इससे पहले जो हमने देखा आख्यानात्मक या फिर कथात्मक निबंध, वो क्या है कहानी या फिर कथा प्रधान जो है होती है। तो ये क्या है पर प्रमुख तीन वर्ग जो है निबंध के हैं हमने देखा। चलिए आगे देखेंगे, साहित्यिक विधा के रूप में Hindi में निबंध का जन्म भारतेंदु युग से माना जाता है। देश प्रेम, राष्ट्रीयता, समाज सुधार आदि विचारों की अभिव्यक्ति रचनात्मक रूप से करने के लिए निबंध शैली उपयोगी है। भारतेंदु मंडल के सभी साहित्यकारों ने इस विधा को स्वरूप दिया है। देखिए अब तक हमने निबंध क्या है और उसके वर्ग के बारे में बहुत ही संक्षिप्त में यहाँ पर जानकारी प्राप्त की, मतलब वहाँ पर निबंध का स्वरूप जो है उसे हमने जाना। तो यहाँ पर आगे जो है निबंध की जो एक विकास यात्रा जो है वह कैसे रही है उसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे, जो पर्टिकुलरली आपके लिए क्या है यहाँ पर ये सभी यूनिट वन के अंतर्गत है। तो ऐसे में यहाँ पर देखिए कहते हैं कि साहित्यिक विधा के जो रूप है या फिर Hindi में निबंध का जो जन्म है वो कहाँ से हुआ करके यहाँ पर हम ये कह सकते हैं, जो अभी जो निबंध का रूप है तो वो भारतेंदु युग से हुआ है करके। तो ऐसे में क्या है इसमें प्रेम, राष्ट्रीयता, समाज सुधार, तो उस संदर्भ में क्या यहाँ पर निबंध की प्रमुख जो विषय है वह रहा है, एक तो प्रेम या फिर प्रमुख रूप से ज्यादातर राष्ट्रीयता, देशभक्ति या फिर समाज सुधार के विचारों को ही लेकर निबंध जो है उसकी रचना जो है हुई है। तो ऐसे में क्या है इनमें भारतेंदु हरिश्चंद्र मतलब उस काल में, मतलब भारतेंदु काल से हुआ करके ना, तो उस काल के प्रमुख यहाँ पर कौन निबंधकार है, भारतेंदु हरिश्चंद्र है, प्रताप नारायण मिश्र है, बालकृष्ण भट्ट या फिर बद्री नारायण चौधरी, प्रेमगन आदि जो है वहाँ के प्रमुख निबंधकार जो है रहे हैं। तो ऐसे में बालकृष्ण भट्ट को तो Hindi निबंध का जनक ही मानना चाहिए। देखिए याद देखिए क्या है, बालकृष्ण भट्ट को तो Hindi निबंध का जनक ही मानना चाहिए करके यहाँ पर कह रहे, मतलब उतनी अच्छे अच्छे जो है यहाँ पर निबंध या फिर निबंध को जो है स्वरूप किस तरह रहना है उस सबके बारे में उन्होंने बहुत अच्छे से यहाँ पर बताया है। तो भट्ट जी के निबंधों में नवजागरण कालीन जातीयता का स्वर प्रमुख है। देखिए तो जिन्हें यहाँ पर क्या है Hindi निबंध की यहाँ पर जनक ही माननी चाहिए करके बता रहे बालकृष्ण भट्ट जी, तो उनका यहाँ पर प्रमुख विषय क्या रहा है, नवजागरण कालीन जातीयता के जो स्वर है उसमें प्रमुख है। तो आगे देखिए यहाँ पर जाति, समाज, धर्म, विज्ञान, दर्शन, मनोविज्ञान आदि विषयों पर उन्होंने निबंध लिखे। सिर्फ ये इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ही महत्व जो है पर रखता है, मगर इसके साथ साथ उन्होंने जाति के संदर्भ में, समाज या फिर धर्म के संदर्भ में, उसके साथ साथ विज्ञान, दर्शन, मनोविज्ञान के संदर्भ में भी, दर्शन मतलब फिलोसफी और मनोविज्ञान मतलब साइकोलॉजी, तो इस सब के संदर्भ में भी जो है यहाँ पर उन्होंने क्या लिखा है, निबंध जो है बहुत ही अच्छे अच्छे निबंध जो है लिखे हैं।
मानतेन ने निबंध के केंद्रीय तत्व के रूप में जिस आत्मव्यंजकता को रेखांकित किया है, हिंदी में उसके सबसे प्रामाणिक और प्रारंभिक उदाहरण पंडित प्रताप नारायण मिश्र के निबंध है। देखिए अंग्रेजी में जो मानते ने यहाँ पर निबंध की जो केंद्रीय तत्व के रूप में जिस आत्मव्यंजकता शैली के बारे में जो बताया है, तो उसे हम हिंदी में किससे देख सकते हैं या फिर किससे प्रारंभ जो यहाँ पर देख सकते हैं, पंडित प्रताप नारायण मिश्र के निबंध में। तो ऐसे में आत्मव्यंजकता, हास्यप्रियता, जीवंतता, व्यंग्य चपलता आदि उनके निबंधों की विशेषताएं हैं। देखिए ऐसे में क्या है यहाँ पर हास्यप्रियता है उनके निबंधों में हम देख सकते हैं, एक जीवंतता है, व्यंग्य भी देख सकते हैं। तो ये सभी उनके निबंध की विशेषताएं हैं। तो यहाँ पर देखिए बाल मुकुंद गुप्त भारतेंदु युग और द्विवेदी युग के बीच की कड़ी है। आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी के युग में जो गद्य के परिष्कार और निर्माण का स्वर प्रबल होता है, उसके बीज बाल मुकुंद गुप्त लेखन में मिलते हैं। तो ऐसे में आगे भी देखिए पर बाल मुकुंद गुप्त जो है उसके बारे में बताया गया है कि उनके बारे में ये कहा है कि भारतेंदु युग और द्विवेदी युग के बीच की कड़ी जो है यहाँ पर क्या है, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी के युग में जो है उनके गद्य परिष्कार में जो है यहाँ पर मिलता है। तो ऐसे में क्या है इनका स्वर जो है, मतलब इसमें बाल मुकुंद गुप्त के लेखन जो है यहाँ पर मिलते हैं करके। तो आगे देखिए हिंदी साहित्य का इतिहास में गुप्त की इसी विशेषता को लक्षित करते हुए लिखा है, गुप्त जी की भाषा बहुत चलती, सजीव और विनोदपूर्ण होती है। किसी प्रकार का विषय हो, गुप्त जी की लेखनी उस पर विनोद का रंग चढ़ा देती थी। देखिए तो ऐसे में हिंदी साहित्य का इतिहास में क्या है, गुप्त की एक इसी विशेषता को जो है, मतलब गुप्त जी बाल मुकुंद गुप्त जी की इसी विशेषता को जो है लक्षित करके लिखा है कि गुप्त जी की भाषा जो है बहुत ही जो है यहाँ पर क्या है चलती, सजीव और विनोदपूर्ण भाषा है। बहुत ही क्या है चलती हुई, मतलब जनजीवन में जो यहाँ पर प्रयोग करते हैं सामान्य भाषा और बहुत ही विनोदपूर्ण भाषा का प्रयोग जो है उन्होंने किया है अपने निबंधों में। तो किसी प्रकार का विषय हो, गुप्त जी की लेखनी उस पर विनोद का रंग चढ़ा देती, मतलब कोई भी टॉपिक हो, किसी प्रकार के विषय मतलब कोई भी टॉपिक हो, गुप्त जी की जो लेखनी है उस पर क्या है विनोद का रंग ही जो है चढ़ा देती है। आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी के समय में गद्य की अन्य विधाओं की तरह निबंध विधा भी वयस्क और पुष्ट होती है। निबंध को एक अलग और अनिवार्य गद्य रूप बनाने और स्थापित करने में द्विवेदी युग का योगदान अप्रतिम है। तो अभी भारतेंदु युग के बारे में हुआ, तो अभी द्विवेदी युग के बारे में यहाँ पर जो निबंध की जो विकास है वह किस तरह चली आ रही है, तो उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। तो देखिए आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी के समय में गद्य की अन्य विधाओं की तरह निबंध भी जो है वयस्क और पुष्ट होती गई।
मतलब भारतेंदु युग में जन्म हुआ और क्या है यहाँ पर द्विवेदी युग में वयस्क हुआ और, और पुष्ट जो है और समृद्ध जो है यहाँ पर होते आया। तो ऐसे में निबंध को जो है अलग और अनिवार्य गद्य रूप बनाने की जो है यहाँ पर स्थापना जो है यहाँ पर हुई। तो ऐसे में द्विवेदी को इसके मतलब द्विवेदी युग की जो एक अप्रतिम योगदान जो है इसके संदर्भ में, मतलब जो भी निबंध है उसको और पुष्ट बनाने में और समृद्ध बनाने में जो है बहुत ही योगदान है। तो ऐसे में इस बात की गंभीरता का अंदाज हम इसी से लगा सकते हैं कि निबंध पर दूसरी भाषाओं में लिखी पुस्तकों का Hindi में अनुवाद महावीर प्रसाद द्विवेदी ने बेकन विचार रत्नावली नाम से किया और पंडित गंगा प्रसाद अग्निहोत्री ने निबंध माला दर्श नाम से चिपलूणकर के मराठी निबंध को अनुवाद किया। तो ये जो उदाहरण है, मतलब क्या है, अगर द्विवेदी युग में निबंध जो है वह और पुष्ट और समृद्ध जो है पर होता गया, तो इसके लिए बहुत ही अच्छा उदाहरण क्या है यहाँ पर, यही है कि क्या है इसमें द्विवेदी जी ने क्या किया, अन्य भाषाओं में, अन्य भाषाओं में लिखे हुए निबंध को जो है वह अनुवाद करना शुरू कर दिया। इससे पहले तक वह खुद निबंध लिखते थे, यहाँ से क्या है अनुवाद करके भी अनुदित निबंध की रचनाएं भी जो है यहाँ पर होने लगी। तो ऐसे में द्विवेदी जी ने बेकन विचार रत्नावली नाम से जो है यहाँ पर एक अनुवादित अनु या फिर अनुदित जो है निबंध जो है लिखी। फिर इसके बाद जो है अग्निहोत्री ने क्या किया, यहाँ पर निबंध माला दर्शन करके क्या है पर चिपलूणकर जी के मराठी निबंध को जो है Hindi में अनुवाद किया। तो ऐसे नई नई यहाँ पर क्रांति जो है निबंध के विकास में जो है होता गया। तो द्विवेदी जी ने इतिहास, भूगोल, जीवनी, भाषा, साहित्य, उद्योग, शिल्प, अर्थशास्त्र, अध्यात्म दर्शन, व्याकरण, विज्ञान आदि अनेक विषयों पर निबंध लिखे। तो ऐसे में द्विवेदी जी ने मतलब द्विवेदी युग में जो है द्विवेदी जी ने क्या किया है यहाँ पर, सिर्फ एक विषय नहीं, दो विषय नहीं, एक तो क्यों कहा गया है कि पुष्ट जो है यहाँ पर और हुआ करके, क्योंकि एक तो जो है पर अनुवाद करके भी निबंध लिखना शुरू कर दिया और उसके साथ साथ सिर्फ एक नहीं दो नहीं, क्या है जो विषय जो है उसकी सीमा भी जो है और व्याप्त होती गई, मतलब और भी जो है यहाँ पर निबंध और भी अन्य विषयों में भी फैलता गया। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इतिहास, भूगोल, जीवनी या फिर भाषा या फिर उद्योग और उसके साथ साथ आध्यात्म, दर्शन, व्याकरण, मतलब सभी मतलब एक ऐसा क्षेत्र नहीं है जिसमें यहाँ पर या फिर जिसके संबंध में जो है, जिसके विषय में जो है पर निबंध की रचना हो। तो ऐसे सभी क्षेत्र में निबंध की रचना जो है द्विवेदी के काल में जो है यहाँ पर हुआ है। तो द्विवेदी युग के अन्य महत्वपूर्ण निबंधकारों में माधव प्रसाद मिश्र, सरदार पूर्ण सिंह, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के नाम गिने जा सकते हैं।
आचार्य रामचंद्र शुक्ल इस युग के सबसे गंभीर निबंधकार है। देखिए, अगर द्विवेदी जी को जो है यहाँ पर छोड़कर और भी अन्य कोई यहाँ पर निबंधकार है उस काल के, तो वो कौन है? माधव प्रसाद मिश्र है, सरदार पूर्ण सिंह है, चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल है। तो ऐसे में सबसे उनमें से भी सबसे महत्वपूर्ण निबंधकार इस काल के कौन रहे हैं? यहाँ पर आचार्य रामचंद्र शुक्ल है। तो आगे देखिए, यहाँ पर मनोविकार विषयक निबंध आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने लिखे हैं। उनके KRODH शीर्षक निबंध की भाषा शैली और आचार्य शुक्ल के KRODH शीर्षक निबंध की भाषा शैली का अंतर निम्नलिखित उदाहरण से बहुत सही ढंग से समझा जा सकता है। तो यहाँ पर इस काल के संदर्भ में जो है पर आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने भी जो है KRODH नामक शीर्षक से जो है यहाँ पर निबंध लिखा है और यहाँ तक कि आचार्य शुक्ल जी ने भी यहाँ पर KRODH नामक शीर्षक से निबंध जो है लिखा है। तो ऐसे में यहाँ पर एक उदाहरण है, आगे मैं आपको बताऊंगी तो उसी से पता चलेगी कि उन दोनों की भाषा शैली में कितना अंतर है। क्यों यहाँ पर शुक्ल जी को जो है यहाँ पर बहुत ही उस काल के बहुत ही महत्वपूर्ण निबंधकार जो है यहाँ पर कहा गया है करके। तो देखिए, याद रखिए, KRODH से और विवेक से शत्रुता है। KRODH विवेक का पूरा शत्रु है। KRODH एक प्रकार की प्रचंड आंधी है। KRODH से बचने अथवा KRODH को दूर करने के लिए KRODH करना उचित नहीं। देखिए, मतलब ये किसकी है? आचार्य क्या है पर महावीर प्रसाद द्विवेदी जी की KRODH शीर्षक से लिखी हुई निबंध की कुछ पंक्तियां हैं। तो इसमें इनकी भाषा शैली देखिए कैसी है। वही आगे देखिए यहाँ पर शुक्ल जी की KRODH शीर्षक से लिखी हुई, मतलब शीर्षक एक ही है ना और विषय भी एक ही है, तो उस पर जो है कैसे भाषा शैली में अंतर जो है यहाँ पर है। KRODH शांति भंग करने वाला विकार है। एक का KRODH दूसरे में भी KRODH का संचार कराता है और इस दुख पर इसकी भी त्योरी चढ़ जाती है। यह विचार करने वाले बहुत थोड़े निकलते हैं कि हम पर जो KRODH प्रकट किया जा रहा है वह उचित है या अनुचित। मतलब अगर दोनों यहाँ पर वाक्यों को या फिर आ, क्या है दोनों को अगर हम देखेंगे तो उसकी तुलना में शुक्ल जी की जो भाषा शैली है वह सरल है, सरल और सुलभ है, जिसे आसानी से कोई भी उसे पढ़कर समझ सकते हैं। तो ऐसे में देखिए पर विद्यात्मक अनुशासन की दृष्टि से प्रेमचंद निबंधकार नहीं ठहरते, परंतु भारतेंदु युग में जो नवजागरण कालीन सामाजिक चेतना और सजीवता निबंधों के विषय होते थे, तो उस परंपरा में प्रेमचंद द्विवेदी युग के अन्यतम निबंध लेखक है। देखिए, वैसे तो प्रेमचंद जी को हम क्या कहते हैं यहाँ पर उपन्यास सम्राट कहते हैं और बहुत अच्छी अच्छी कहानियां भी उन्होंने लिखी हैं। तो ऐसे क्या है यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो विद्यात्मक अनुशासन की दृष्टि से वह निबंधकार नहीं ठहरते हैं, मगर फिर भी जो है यहाँ पर वहाँ प्रेमचंद द्विवेदी युग के एक अन्य थे, मतलब और एक यहाँ पर निबंधकार जो है हम कह सकते हैं, क्योंकि उन्होंने भी कुछ निबंध जो है यहाँ पर लिखे हैं। द्विवेदी युग के बाद Hindi निबंध की विकास यात्रा के कई रास्ते बनने लगते हैं। निबंध अपने विषय वैविध्य में और अधिक बहुस्तरीय एवं बहुआयामी हो जाता है। पंत को अगर छोड़ दिया जाए तो छायावाद के अन्य तीनों कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा ने अपने युग प्रश्नों और संदर्भों को आधार बनाकर निबंध एवं लेख लिखे हैं, जो क्रमशः प्रबंध प्रतिमा निराला, काव्य कला एवं अन्य निबंध प्रसाद और क्षणदा तथा साहित्यकार की आस्था एवं अन्य निबंध महादेवी संकलित है। देखिए अभी भारतेंदु युग हुआ के बाद द्विवेदी युग के बारे में भी यहाँ पर हुआ, फिर उसके बाद छायावाद काल में निबंध की जो एक विकास यात्रा है वह किस तरह रही है उसके बारे में संक्षिप्त में यहाँ पर वर्णन है। यहाँ पर छायावाद काल में देख सकते हैं कि क्या है, द्विवेदी युग से भी और आगे बढ़कर जो है यहाँ पर उसकी सीमा व्याप्त होते गई, चाहे वह क्या है विषय विविधता में हो या फिर क्या है बहुस्तरीय एवं बहुआयामी जो है यहाँ पर निबंध बन जाता है। तो ऐसे में पंत को छोड़कर देखिए यहाँ पर छायावाद काल के चार स्तंभ जो है पंत, निराला, प्रसाद जी और महादेवी वर्मा जी। तो ऐसे में पंत को छोड़कर बाकी सभी ने जो है यहाँ पर निबंध लेख जो है यहाँ पर लिखे हैं। तो ऐसे में सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, जयशंकर प्रसाद और महादेवी वर्मा जी, मतलब सुमित्रा नंदन पंत जी को छोड़कर बाकी ये तीनों ने क्या किया है यहाँ पर निबंध लेख को लिखा है। तो ऐसे में अपने युग के जो भी प्रश्न थे या फिर संदर्भों के आधार पर, मतलब उस समय तत्कालीन संदर्भों में जो भी समस्याएं थी, चाहे सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक जो भी हो, और जो भी वहां पर प्रश्न उस समय में थे, या तो ऐसे में इन विषयों को ही आधार बनाकर, संदर्भों को ही आधार बनाकर उन्होंने क्या किया है यहाँ पर निबंधों को लिखा है। तो ऐसे में यहाँ पर प्रबंध प्रतिमा किसकी है, निराला जी की निबंध है। तो यहाँ पर काव्य कला एवं अन्य निबंध प्रसाद जी की है, और क्षणदा तथा साहित्यकार आस्था एवं अन्य निबंध जो है ये सभी जो है यहाँ पर महादेवी वर्मा जी की है। तो उन्होंने भी जो है यहाँ पर निबंध की रचना, मतलब ये सभी ज्यादातर प्रमुख कवि या फिर कवयित्री है, मगर फिर भी जो है निबंध लेख भी जो है उन्होंने लिखा है। तो इसके बारे में यहाँ पर बताया है। तो निबंध विचार रचना एक ऐसा निबंध संग्रह है जिससे निबंध, विचार और रचना तीनों का संकलन किया गया है। यह प्रश्न हो सकता है कि क्या निबंध कहने मात्र से विचार और रचना का संदर्भ नहीं स्पष्ट हो जाता? जरूर होता है, क्योंकि निबंध में निश्चित ही किसी विचार भाव की रचना होती है। मन की मौज तो एक शैली भर है। देखिए, तो ऐसे में निबंध विचार रचना एक ऐसा निबंध संग्रह है। क्या है निबंध विचार रचना करके जो एक निबंध है, मतलब आपके पाठ्य पुस्तक में है, मतलब आप लोगों के लिए है, फर्स्ट Semester B.CA के लिए जो टेक्स्ट बुक है निबंध विचार रचना करके, तो एक ऐसा निबंध संग्रह है जो आपके लिए इस बार सिलेबस में है, तो उसे कहते हैं कि उस पर बात यहाँ पर की गई है कि क्या है, यहाँ विचार रचना तीनों का संकलन किया गया है। इसमें क्या किया गया है, निबंध का और विचार का और रचना का, तीनों का संकलन जो है इसमें किया गया है। तो इसका ये प्रश्न जो है यहाँ पर नहीं उठता है क्या, तो ऐसे में क्या निबंध कहने मात्र से विचार रचना का जो है यहाँ पर संदर्भ स्पष्ट नहीं हो जाता है क्या करके यहाँ पर वहां कह रहे हैं। तो ऐसे में इसके बारे में और आगे देखिए कहते हैं कि परंतु इस संकलन में निबंधात्मक, विचारात्मक और रचनात्मक तीनों तरह के गद्य संकलित है। देखिए इसमें क्या किया गया है, निबंधात्मक भी है, रच-, रचनात्मक भी है और विचारात्मक, इन तीनों का गद्य जो है इस किताब में संकलित जो है किया गया है। तो प्रेमचंद का JIVAN SAAR उनका एकमात्र आत्मकथा है। अगर देखा जाए तो प्रेमचंद जी की जो आपके मतलब पहला पार्ट जो JIVAN SAAR है वह देखा जाए तो वह एकमात्र आत्मकथा है। तो इसको किस निबंध की श्रेणी में रखा जा सकता है, अथवा महादेवी वर्मा का चीनी फेरी वाला या हरिशंकर परसाई की इंस्पेक्टर माता दीन चांद पर को क्या यहाँ पर निखालिस निबंध की कोटि में रखा जा सकता है, यहाँ पर प्रश्न है। तो ऐसे में क्या है, निबंध तो बाकी सभी निबंध तो है, मगर ये तीन यहाँ पर, एक तो JIVAN SAAR आत्मकथा है और वही महादेवी वर्मा जी की चीनी फेरी वाला जो है वह संस्मरण या फिर रेखा चित्र है। तो ऐसे में हरिशंकर परसाई जी की इंस्पेक्टर माता दीन चांद पर जो है, तो इसे क्या है यहाँ पर पूर्ण रूप से निबंध शैली में या फिर निबंध की श्रेणी में रखा जा सकता है क्या करके इस पर यहाँ पर प्रश्न किया गया है। तो यहाँ पर क्या है, अभी पूर्ण रूप से हमने निबंध क्या है, उसके कितने वर्ग हैं और उसके साथ साथ उसकी जो यहाँ पर विकास यात्रा जो है वह कैसे चलती आई, इसे अभी हमने देखा। उसके साथ साथ आपकी जो पाठ्य पुस्तक है उस पर भी यहाँ पर थोड़ी सी विचार विमर्शा जो है यहाँ पर किया गया है। तो ये रहा आपकी पहली यूनिट, इसके बारे में जानकारी रखना जो है यहाँ पर आप लोगों के लिए जरूरी है। मतलब निबंध के लिए मतलब उसकी क्या है प्रमुख रूप से प्राथमिक रूप से निबंध क्या है उसके बारे में और उसकी विकास के बारे में जानकारी जब आप रखेंगे तभी जाके आपके पाठ्य पुस्तक में जो भी निबंध है उसे अच्छे से यहाँ पर आप जान पाएंगे। धन्यवाद।